मध्यपरदेश कांग्रेस अध्यक्ष और पूरो मुख्यमंत्री कमलनात ने सनिवार को मनला जिले में जिला कांग्रेस द्वारा आयोजी जनसभा को शमबोधित किया उन्होंने नर्मदा मैया और रानी दुर्गावती के जैकारे लगाते हुए कहा कि मनला जिले को मैं अपने हिदय के सबसे करीब मानता हूँ लेकिन यहां की समस्याओ को सुनकर मुझे दुख होता है कभी कोई मुआउजे की बात करता है कभी सरकों की बात करता है कोई मेडिकल कालेज की तो कोई अस्पताल और पुलीस की बिगडी हुई कानून व्यवस्था की भी बात करता है आज मंडला ही नहीं पुरे प्रदेश का हाल किसी से च्छिपा नहीं है प्रदेश की तश्वीर आपके सामने है चौपट राज, चौपट सरकार, चौपट सिक्षा वेवस्था, चौपट स्वास्था वेवस्था, चौपट नदिया, चौपट नवजवानों का भविस्य और चौपट काम धंदे यह चौपट राज भाजपा सरकार की पहचान बन गई है आज मनला का इवा ही नहीं हर परिवार पलायन करने के लिए मजबूर है ऐसा लगता है शिवराद जी ने मनला जिले को पलायन की राजधानी बना दिया है आदिवासियों के लिए बने पेशा कानून में भी इस सरकार ने घोटाला किया है आज प्रदेश की तस्वीर आप सब के सामने है चौपट राज चौपट सरकार चौपट मद्यप्रदेश प्रदेश में 18 साल से यह चौपट सरकार चल रही है 18 साल के इस चौपट सरकार ने मद्यप्रदेश का बविश्य चौपट किया चौपट रोजगार योजना चौपट बरती विवस्ता चौपट कृशी विवस्ता चौपट शिक्षा विविस्ता चौपट नर्सिंग विवस्ता चौपट उद्योग धंदे चौपट अर्थ विवस्ता चौपट नदियां चौपट कानून विवस्ता आज आप केंद्र सरकार के आकड़े पढ़िए मद्द परदेश ऐसा परदेश है जहां आदिवासियों पर सबसे ज़्यादा हमला होता है हमारे आदिवासि भाईयों को यह मैं नहीं कह रहा यह केंद्र सरकार के आकड़े हैं ये चौपट सरकार ने मद्द पदेश के भविश को चौपट किया कमलनात ने आगे कहा कि चुनावाते ही सिवराज जी की जूटी घोषनाओं की मसीन डबल स्पीट से चलने लगी है अगर आप सच्चाई का साथ देंगे तो हम वचन देते है कि कांग्रेश की सरकार बनने पर 500 रुपे में गैस सिलेंडर हर महिला को 1500 रुपे और करमचारियों को पुरानी पेंसन देंगे साथ में किसान करज माफी और सव यूनिट बिजली माफ और दो सव यूनिट पर हाफ चारदली आजाएगा अपना माहिने है चार माहिने बाद जो विदान सवा का चुनाव है ये केवल एक विदायक या एक पार्टी का चुनाव नहीं है ये चुनाव मद्पदेश का बविश्य तेह करेगी ये चुनाव इन नवजवान जो करे हैं इनका बविश्य तेह करेगी ये इस चुनाव कि हमारी देश की संस्कृती सुरक्षित रहेगी ये तेह करेगी हमारे देश की संस्कृती जोडने की संस्कृती है हम दिल जोडते हैं, संबन जोडते हैं, रिष्टा जोडते हैं सब को जोड के रखते हैं किते धरम हैं अपने देश में ये मत करिए किते धरम हैं अपने देश में किती जातिया हैं अपने देश में किती भाषा हैं अपने देश में किते देवी देवता हैं अपने देश में किते तुवार हैं अपने देश में ऐसा कोई देश विश्वे नहीं है पर आज हमारा देश एक जंडे के नीचे खड़ा है क्योंकि हमारे देश की संस्कृति जोडने की संस्कृति है आपके गाउं में आदिबासी है ये हमारे देश की संस्कृती है पर आज इस संस्केती पर जो हमला हूरा है आप ये आदिवासी जिले में बैट़ कर पढ़िये मनीपुर में क्या हो रहा है मनिपर में क्या हो रहा है, कितने लोगों की मौट हो रही है, रोज, कितने मकान जलाए जा रहे है, आधिवासी और गेर आधिवासी के बीच में विवाद, भाजपा की सरकार है आज केंद्र सरकार के आकड़ों पर नजर डाले तो मद्ध प्रदेश आदिवासियों पर अत्याचार और अन्याय में सब से आगे है यहां की जनता शिवरा सिंग चवहान की बड़ी बड़ी घोसनाओं की भी गवाह है उधारन के तौर पर मंडला में मेडिकल कालेज की घोसना कई बार की गई है लेकिन आज तक मेडिकल कालेज की स्विक्रती भी प्रदान नहीं की गई ज़्यादा ना कहते होएं आपको तो बस साबदान करना चाहता हूं जैसे मैंने कहा आप रक्षक हैं आप मंडला के बविश्य के रक्षक हैं आप इन नव जवालों के बविश्य के रक्षक हैं आप मद्ब प्रदेश के बविश्य के रक्षक हैं और मुझे पूरा विश्वास है पूरा विश्वास है कि पांच मेने बाद आप इसकी रक्षा करेंगे कमलनात का साथ मत देना कांगरिस का साथ मत देना पर तस्वीर रख लेजी अपने सामने प्रदेश की सच्चाई का साथ जरूर दे देना आप सच्चाई का साथ देंगे सच्चाई का साथ देंगे तो मद्द पदेश का बविश्च सुलक्षित रहेगा ये आपके सामने चुनाओती है ये ही मेरे आपके सामने प्रारतना है और मुझे पूरा विश्वास है मंडला पर मुझे पूरा विश्वास है मद्ब पदेश की बेदान सबा में ले राएगा आप सब का भूत बहुत गन्यवाद हो गया हो गया हो गया जजेक कमलाद!